मैं एक महीने से रोज पचास रुपए की दवाई ले रहा हूँ, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ।
कोई बात नहीं भाई साहब, कोई बात नहीं। कल से मैं तुम्हें चालीस रुपए की दवाई दूँगा, दस रुपए का फ़ायदा होगा।
ठीक है ठीक है, पर doctor साहब, एक बात बताओ, मेरे को तो खांसी थी, फिर आपने मोशन लगने वाली दवाई क्यों दे दी?
वो इसलिए तू अब खांसने से पहले सौ बार सोचेगा।
ठीक है ठीक है doctor साहब, मेरे इस मोटे पेट का कुछ करो।
इसका तो सिर्फ़ एक ही इलाज है।
वो क्या doctor साहब?
तुम रोज सुबह दो ही रोटियाँ खाया करो।
ठीक है, पर एक बात बता दो doctor साहब, ये दो रोटियाँ खाने से पहले खानी है या खाना खाने के बाद में?
ओहो, चल रोटियों को छोड़ो। स्वास्थ्य के लिए आप रोज एक्सरसाइज किया करो।
doctor साहब, मैं रोज फुटबॉल खेलता हूँ, क्रिकेट और टेनिस भी खेलता हूँ।
अच्छा ये बताओ, तुम रोज कितनी देर खेलते हो?
जब तक मोबाइल की बैटरी खत्म नहीं हो जाती।
ओहो, बड़े मूर्ख हो। यार तुम तो पागल हो गए हो, कैसे हुए?
मैंने एक विधवा से शादी की, उसकी जवान बेटी से मेरे बाप ने शादी की तो मेरी वो बेटी मेरी माँ बन गई। उसके घर बेटी हुई तो वह मेरी बहन हुई, मगर मैं उसकी नानी का शौहर था, इसलिए वह मेरी नवासी भी हुई। इसी तरह मेरा बेटा अपनी दादी का भाई बन गया और मैं अपने बेटे का भांजा और मेरा बाप मेरा दामाद बन गया और मेरा बेटा अपने दादा का साला बन गया और
अबे चुप कर, मुझे भी पागल करेगा क्या? लो ये मैं दवाई लिखता हूँ।
doctor साहब दवाई ज़रूर लिखो, लेकिन कड़वी मत लिखना।
अरे चुप कर बैठ।
doctor साहब, दवाई ज़रूर लिख दो, पर कड़वी मत लिखना।
रमत तेरी खातिर एक किलो जलेबी लिख दूँ। बैठ जा, ज़्यादा मत बोल।
doctor साहब, पर्चे पर ऐसा क्या लिखते हो जो सिर्फ़ मेडिकल स्टोर वाले ही समझ पाते हैं?
मैं लिखता हूँ, मन्ना तो लूट लिया और तू भी लूट ले।